नमस्कार मित्रो जय हो सिरीहरी बिशुरु देव महराज दोस्तों स्वागत त्याब शभी का आपके अपने यूटियोब चैनल में एक बार फिर से एक नई और ताजा वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं छे जुलाई गुरुवार आपके राशी के महाराशी फल के बारे में कि छे जुलाई गुरुवार के दिन आपके दिये कैसे रहेंगी इस दिन आपकी लवलाईत कैसी रहेगी आपका स्वास्त कैसा रहेगा और आपका कैरियर बिजनस कैसा चलेगा शाथी जारेंगे दोस्तों इस दिन आपका शुबरंग और सुब अंग क्या रहेगा कितना प्रतिसत भाग्या आपका साथ निभाएगा और किस तरह शे प्लान करके चलें ताकि दिन सबसे खास सबसे बहतर बने लेकिन उससे पहली आज के गरह नक्षत्र और पंचांक के बारे में जान लेती हैं दोस्तों आज दिनांक 6 जुलाई 2023 दिन गुरुवार तिथी के अगर बात करें तो क्रश्न पक्ष की तृतिया तिथी 6 बज कर 30 मिनट तक रहेगा और नक्षत्र की बात करें तो इस दिन श् विजित महुर्द का समय दो पहर 12 बज कर 4 मिनट से 12 बज कर 58 मिनट तक रहेगा आज का राहुकाल अर्थात दिन का असुब समय दो बज कर 11 मिनट से 3 बज कर 52 मिनट तक रहेगा दोस्तों इस राहुकाल के असुब समय में कोई भी नए कामों की शुरुवात ना करें अब ब पुज़कर 38 मिनट तक मकर राशी में रहेगा उसके बाद कुम्भ राशी में चले जाएंगी आईए बात करते हैं आपका देनिक राशी पल और यहाँ प्रेडिक्शन आपके चंदर राशी पर आधारी थे दोला राशी बालो आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपको शम के पास समय नहीं होगा जी हां दोस्तों इसलिए समय को मैनेज करना सेखिए समय को बचाना सेखिए दोस्तों इस समय ने अच्छे अच्छों को बरबाद कर दिया है समय है खुद से बदल जाओ तो ठीक है अगर समय ने बदला तो बाद में बड़ी तकलीफ होगी जी हां द पितफे पीछे वाली अगले चोविस घंडे के अंदर दो जगों से भारी धन इनकम होने की संभावना बन रही है। लेकिन आपको अपने प्रयास जारी रखना होगा, क्योंकि आप जिस रास्ते पर चल पड़े हैं, वहाँ आपको इज़त भी मिलेगा, प्यार भी मिलेगा, पैसा भी मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, लेकिन पीछे मत हटना, जी हां दोस्तों, और लोग आपको पीछे हटाने का भरसक प्रयाश करेगा, बात समझ आई हो, तो वीडियो को लाइक करते जाईएगा, क्योंकि दोस् दोस्तों, लोगों की परवाह करना छोड़ दिजिए, जो आपको अच्छा लगता है, वही करिए, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अंतदग देखिएगा, देखिए दोस्तों, शात्रों के लिए, आज का दिन बहुत अच्छा है, किसी परिक्षा में उतरने के लिए, दिन से अच्छा समय है, सफलता आपके साथ है, पैशे वरों के लिए, आपके कारिस्थल पर एक सकरात्मक दिन होगा, लंबित मुद्दों का हल मिलेगा, और अगर कोई समस्या आपके जिवन में लगातार चलती आ रही थी, उन समस्या का समाधान आपको नहीं मिल पा रहा था, तो आज के दिन उसका समाधान आपको मिलेगा, अगर आपको लगता है कि वेतन वर्धी के लिए आज का दिन उप्यूक्त है, तो आप अपने उच अरिकारियों से बात करने का दिन आज बहुत अच्छा है, जी हाँ, देखिए दोस्तों, शिटारे इस बात को लेकर हमें सं सहासिक अनुभवगर रहे हैं, और अपना रास्ता खुद बनाने के लिए तैयार हैं, जी हाँ, दोस्तों, आप अपने एक्षा शक्ती से सभी मुश्किलों पर विजई प्राप्त कर लेंगी, आज आपकी तरक्की को कोई नहीं रोख सकता, इसलिए दोस्तों, अपने शभ रही मुश्किल काम आज करने की योजना बनाएं, सफलता आपकी कदम जोने की, इस बात की 100% कैरंटी है, 100% संभावना है, जी हाँ, दोस्तों, आज आप अपनी वर्तमान जिवन सेली के लिए, अपने स्वास्तिक को जोखिम के बारे में जागरूख होंगी, और इस से, इस आप संभाविक खत्रे के प्रती सावधान हो जाएंगी, जी हाँ, तो आप पहले से भी कई बार इस से जो है बहतर जीवन सेली बनाने की कोशिस कर जुके हैं, लेकिन इस बार आपको यह थोड़ा आसान रहेगा, यह जरूरी है कि आप अपनी रोमेंटिक लाइफ के मामले में आराम से काम लें, जी हलोस्तों, इसमें आपको कोई भी हर्वड़ी नहीं करना है और नाहीं कोई जल्दबाजी करना है, आप हर एक भावना के बारे में बहुत ही जल्द गंभी हो जाती हैं, ऐसा करते रहना अब संभव नहीं होगा, आपको अब जरा धी में चलना प्यार के पुराने तरिकोशे बदल लेने के लिए हाला कि आपका दिमाग आपको सब कुछ तेजी से करने को कहेगा जी हाँ लेकिन आपको तेजी से नहीं करना है जी हाँ प्यार भरे छोड़े छोड़े इसारे आपकी बात को समझाने के लिए काफी होंगी जी हरोस्तों अब लोकन और विशलेशन की आपकी सकती आज अपने चरम पर होगी अतब अगर आप किसी भी नौकरी में हैं अगर आप इन कोशल की आवशकता हैं तो आज सखलता आपकी कदम जोनेगी बैग्यानिकों जाज करताओं और सोद करताओं के लिए आज का दिन उप्योगी दिन रहेगा जी हरोस्तों आज आप रशनात्मक और निस्पक्ष तरीके से अपने कारिस्तल पर समस्याओं का हल्क होजेंगे जो कि आपके कारियाले में सहारा जाएगा जी हाँ, देखिए दोस्तों, शितारी कहती हैं, आज आप एड़ज़्ट करने के मूड में रहेंगे जी हाँ, आपकी लोगों से मिलकर और बातचित के जरिये किसी समझोते पर पहुँचने की कोशिश से आप शब को बहुत अच्छे लगेंगे आप तुरंद किसी भी समस्या का समाधहन निकाल लेंगे जी हाँ, आप इस बात का भी ध्यान रखते हैं कि आप किस तरह आपके आसपास और खुद को भी खुबसूरत बना कर रखा जाए और सारे कालिकरम ताइक करने योजना की अनुसार अच्छे से पूरा हो जाए देखे रोज तो, अगर आपको अपने तरीके और अपने पार्टनर के तरीके में से एक कुछ चुणना पड़े तो आपके सामने एक मुश्किल इस्थती आसाईगी जी हाँ, लेकिन सांती बनाए रखें और किसी भी मुद्दे को लेकर अपने पार्टनर से कारिकरम तरीके से सवाल ना करें जितना प्यार वो आप से करते हैं उसे लोटाने की कोशिश करें और किसी और के कहे अनुसार चलने की बजाए आप उस मुश्किल समय को याद करें, जो उन्हें याद दिलाने की कोशिश करें, जो आपने एक साथ काटा था आज एक और प्रतियासित अवशर आज आपके कारिक्षित्र में आ सकता है जी हाँ, और आपको उसे पकड़ने में संकोश नहीं करना है अत्यादिक वेलम इस अवसर को गवा सकता है और आप एक धन रूपी अवशर को खो सकती है इसलिए दोस्तों, कोई भी मौका अगर आपकी हाथ आता है, तो आप उस मौके को जाने मन देजिएगा चाहे उसके लिए आपको जीजान एक करना क्यों ना पड़े फिर भी आप उस मौके को हाथ से जाने मत देजिएगा दोस्तों, नहीं तो आगे चलकर आपको पस्ताना पड़ेगा जी हा दोस्तों दोस्तों, अगर जानकारिया अच्छी लगी हो, तो वीडियो को एक लाइक जरूर परदान करें अब बात करती ही, सुबरंग और शुब अंक के बारे में तो आज आपका शुबरंग है पीला कलर और सुब अंक है दो भाग्य साथ निभाएगा तकरीबन 69 परतिसत तो जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर किसिएगा धन्यवाद